सब्सक्राइब कीजिए सक्चमकारे चैनल को और बेल आइकोन को भी जरूर दबाईए जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके हलो फ्रेंड से एन विलकम बेक टू मैं चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पलसर 250 के ब जिससे कंपनी को काफी अच्छा रेस्पॉंस देखने को मिला था उसी को देखते हुए बजाज भी अपनी पलसर 250 को लांच खनने जा रहा है बात की जाए पलसर 250 के इंजिन के बारे में तो इस वायक में आपको डग 250 का इंजिन देखने को मिलेगा जैसा कि आपको पता ही होगा कि KTM के जो इंजिन है वो काफी रिलाइबल और काफी इसमूद होती है लेकिन KTM की बाइक का जो प्राइस है वो काफी हाई होता है इसलिए पजाज जो है वो अपनी पलसर 250 को बहुत ही कम प्राइस के साथ और KTM के इंजिन के साथ बहुत ही जल्द इंडियन में लॉंच करने वाला है दोस्तों पलसर 250 अपनी सेगमेंट में बहुत ही अच्छा पेकेज होने वाला है और अगर हम बात करें इस बाइक की लुक के बारे में तो इस बाइक का लुक एनस पलसर की तरह हो सकता है या फर आरेस पलसर की तरह हो सकता है लेकिन 220F की तरह होने के बहुत ही कम चांसे से और अगर बात की जाए इस वाइक की प्राइस के बारे में तो इस वाइक की प्राइस बन लेक ट्वैंटी थाउजन्ट एक सोरूंग एक्सपेक्ट की जा रही है अगर आपके वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए